नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका श्याम रसोई में फ्रेंड्स, यदि आप मोसंबी या संतरे का जूस बनाते रहते हैं लेकिन उसे बनाने में दिक्कत आती है तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक ऐसी जूसर का रिव्यू जिसमें आपका मोसंबी और संतरे का जूस फटाफट से बन जाएगा और उसमें आपको बीज भी निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी हम बात कर रही हैं अगारो रिजेंसी इलेक्ट्रिक सिट्रस जूसर की जिसमें आपका मेहनत में फटाफट से मोसंबी संतरे या निबू का जूस निकाल कर तयार कर सकते हो अगारो रिजेंसी इलेक्ट्रिक सिट्रस जूसर 350 वाट का स्टेंलेस स्टेल का जूसर है जिसमें 100% कोपर मोटर आती है इसमें उपर की साइड जो लिवर दिया हुआ है वो अल्यूमिनियम का है साथ ही इसमें रबर की ग्रिप आती है साथ ही इसमें दो कॉंस दिये हुए हैं ये दो साइज में हैं ताकि अलग-अलग साइस के citrus fruits का juice आसानी से निकाला जासे। यदि आप छोटा cone इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसे juicer पर इस तरह से fit कर दें। और यदि आप बड़ा cone use कर रहे हैं, तो आपको छोटे वाले cone पर ही इसे इस तरह से fit करना होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं इसके filters, इसमें दो filters दिये हुए होते हैं, पहला ये stainless steel का filter है, आप इसके ये बीच वाले भाग को हटा कर आसानी से wash कर सकते हो और इसे वापस fit कर सकते हो। इसी तरह से ये दूसरा filter आता है, ये adjustable pulp filter होता है, यदि आपको कम pulp चाहिए ज़्यादा juice चाहिए, तो आप इसे इस तरह से adjust कर सकते हो, और यदि आपको pulp चाहिए juice के साथ, तो आप इसको इस तरह से adjust कर सकते हो। आप दोनों में से कोई भी filter इस्तेमाल कर सकते हो। ये आता है 650 ml का juice tank और इसे के साथ ये नीचे वाला एरिया है, जहां तक juice नहीं पहुचता है, आप इसे सूखा और साफ ही रखिए। Juice tank के एक साइड में ये steel का spout दिया हुआ है, यदि आप नीचे रखेंगे तो glass में juice आएगा, उपर रखेंगे तो juice tank में ही juice इकटा होता रहेगा। ये juicer anti-skid base के साथ आता है, जब भी आप इस juicer को इस्तेमाल करते हो, तो counter पर ये अपने पकड़ बनाए रखता है। इसके साथ आती है ये 6 ampere की power cable और ये है इसकी user manual तो चलिए अब हम juice निकाल लेते हैं, पहले मैं यहाँ मोसंबी का juice निकाल कर बता रही हूँ, ये बड़े साइज की मोसंबी है तो मैं बड़े साइज का con इस्तेमाल कर रही हूँ, spout के नीचे आप glass को रख दीजी, power की इस पर हलका सा pressure भी लगा सकते हैं, ताकि जादा से जादा juice बनकर तयार हो जाए, और ये देखे, अभी मैंने spout को उपर किया हुआ है, तो juice ग्लास में नहीं निकल रहा है, जैसे ही आप इसे नीचे करेंगे, juice ग्लास में निकल जाएगा, और जब आप spout को नीचे रखें तो जैसे जैसे आप juice निकालते जाएगे, वैसे वैसे juice निकल कर ग्लास में आता जाएगा, तो देखा आपने बहुत ही आसानी से मौसंबी का juice निकाल कर आप तयार कर सकते हो, अब हम इसकी सफाई करेंगे, इसके लिए power cable को पहले अलग कर लीजिए, और ये देखे, मैंने कौन, filter और juice tank को भी अलग कर लिया है, जो इसका pulp है, उसे आप हटा लीजिए, आप देख सकते हैं, बीज बिलकुल भी इसमें crush नहीं हुए है, तो हमारा जो juice है, वो बिलकुल भी कड़वार नहीं बनता है, और इसे देखे, wash करना भी बहुत ही आसान है, क्योंकि इसके parts का इसे adjust कर रही हूँ, क्योंकि मुझे juice के साथ pulp भी जादा चाहिए, तो हम इसे juicer में set कर देते हैं, और अब मैं यहाँ छोटे वाले कोन का इस्तेमाल कर रही हूँ, पावर की बटन मैंने on कर दी है, तो मैं यहाँ संतरे का piece इस तरह से रखूंगी, और liver को इस तरह से प्रे का juice निकाल करके तयार कर लेंगे, बस इसे place कीजिए और liver को आप इस तरह से press कर दीजिए, तो आपको यदि pulp जादा चाहिए, तो आप उसी साब से filter को adjust कर सकते हूँ, यह लीजिए, जैसे ही हम spout को नीचे करेंगे, तो देखिए juice निकल कर glass में आ जाएगा, और लीजिए, मिंटों में हमारा संतरे का शानदार juice बनकर तयार है, और friends, जो liver पर ये कौन cover दिया हुआ है, इसे भी आप हटा कर आसानी से clean कर सकते हो, और clean करके वापस इसे fit कर सकते हो, तो friends, आपको ये product कैसा लगा, मुझे comment में जरूर बताइएगा, यदि आप इसे purchase करना चाहते हैं, तो इसका link मैंने description box में दिया हुआ है, जहाँ पर click करके आप इस product को purchase भी कर सकते हो, और इसके बारे में और भी जानकारी ले सकते हो, तो friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye-bye.